मोवी की शुरुवात होती है एक नरेशन से जो 172 यर्ज ओल अगनीस नाम की गौड मदर देती है जो हमें मदर लैंड के बार में बताती है मदर लैंड एक ऐसी जादूई जगा है जहां जादूई Fairy गौड मदर्स का स्कूल होता है और वो वहाँ पर गौड मदर होने की कला को सिखाती है बड़े सी मदर लैंड में एलिनॉर मदर लैंड की यंगेस ट्रेनी होती है जो गौड मदर बनने के लिए अपलाए करती है और उसे सीखना चाहती है क्योंकि वो एक रियल की फेरी गौड मदर बनना चाहती थी एलिनॉर का कोई दोस्त नहीं होता जब वो अपनी स्कूल की क्लास में बैटी होती है तो वहाँ पर मौईरा आ जाती है मौईरा कॉलिज की हैड मेंस्ट्रेस होती है और उन्होंने ही फेरी गौड मदर इंग की बारे में बुक लिखी थी लेकिन वक्त के साथ-साथ उनके फॉर्मिलो सदीय पुराने हो चुके थे दूसरी फैरी गॉर्ड मदर ग्रेटर घुसा हो जाती है और बोलती है कि क्या हम इसके अलावा कुछ अलग कर सकते हैं लेकिन क्योंकि मॉयरा हैड मिस्ट्रिस होती है तो सब ही उससे बहुत डरते हैं और गुसे में मॉयरा कहती है कि जिन्दगी इसी happily ever after की तरह ही होती है और हमें इसी पर विश्वास करना होगा लेकिन ग्रेटर कहती है कि हम सब ये बात जानते है कि लोगोंने happily ever after पर विवलीव करना छोड़ दिया है और इसलिए स्कूल बंद हो रहा है और अगर लोग हम पर विश्वास करते तो हम इतने समय से कोई assignment क्यों नहीं कर पाए सब ये बात जानते हैं कि सारी godmother's को assignment नहीं मिला तो इसका मतलब ये है कि लोगों को fairy godmother की जरूरत नहीं है और school बन होने के बाद वो सब सिर्फ tooth fairies बन कर रह जाएंगी इन सब बातों को सुनकर एलिनॉर ये डिसाइड करती है कि जब तक वो को assignment ढून कर नहीं लाती तब तक वो fairy godmother नहीं बन सकती और इसलिए वो assignment ढूनने के लिए library में निकल जाती है जहां पर सभी बच्चों के assignment रखे होते हैं वो वहां कोई भी assignment नहीं ढून पाती लेकिन पूरे दिन मेहनत करने के बाद जैसे ही वो give up करने वाली होती है वैसे ही उसे एक आखरी assignment मिल जाता है जो मेकेंजी वॉल्स के नाम पर होता है मेकेंजी एक 10 साल की बच्ची होती है जो अमेरिका में रहती है और उसकी ये विश्च थी कि एक लास का cutest लड़का उसकी तरफ नज़र उठा कर देखे अब इस बात को सुनकर एलिनॉर अपना सारा समान पैक करके एगनीज को इस बार में बता कर वहां से मेकेंजी की मदद करने के लिए निकल परती है अगनीज कई बार इस बारे में उसे वान करने की कोशिश करती है कि मोईरा गुस्ते में उसकी शक्तिया छीन सकती है और वो ये पोर्टल भी बंद कर सकती है लेकिन इस चीज की परवा किये बिना एलिनॉर वहां से मेकेंजी की मदद करने निकल बढ़ती है क्योंकि एलिनॉर नहीं चाहती थी कि फेरी गौड मदद का स्कूल बंद हो जाए एलिनॉर पोर्टल को खोल कर अमेरिका में पहुँच जाती है वो वहां से चलते हुए कुछ पंपकिन्स को देखती है और वो सोचते है कि वो पंपकिन्स को कोचियर्ट में बदल कर जल्दी से मेकेंजी के पास पहुँच सकती है और वो वहां पर सबसे मुश्कल स्पेल की प्राक्टिस करने की कोशिश करती है ताकि वो उन पंपकिन्स को एक कैरियर्ट में बदल सके लेकिन वो हर बार फेल हो जाती है वो ये सब करते करते कुछ दोर चली जाती है और रास्ते में उसे बैट मिलती है जो कि शहर की तरफ जा रही होती है अब एलिनॉर बैट की मदद से मेकेंजी तक पहुँच जाती है पैट उसे एक न्यूस चैनल के आफिस के सामने छोड़ देती है जहां अंदर कुछ रिपोर्टर्स लाइफ न्यूस टेली कास्ट कर रहे होते हैं वो इन सब चीजों को देखकर हैरान हो जाती है क्योंकि उसने ये सब पहले कभी नहीं देखा होता है जिसके बात वो यहां पर मेकेंजी से मिलती है लेकिन मेकेंजी बिलकुल भी उस्तारा नहीं होती जिसतारा उसनी सोचा था असल में मेकेंजी अब बड़ी हो चुकी है और उसके दो बच्चे भी है जो न्यूस चैनल कंपनी के लिए काम करती है और वो बहुत ही जादा बिजी होती है एलिनॉर उसे पहचान नहीं पाती लेकिन जब उसे पता चलता है कि मेकेंजी अब बड़ी हो चुकी है तो वो उसे बहुत समझाने की कोशिश करती है कि वो एक असली फैरी गॉर्ड मदर है लेकिन मेकेंजी उसकी बातों पर विश्वास नहीं करती और अपनी बात को प्रूफ करने के लिए एलिनॉर उसे एक माजिक ट्रिक करके दिखाती है एलिनॉर मेकेंजी की ड्रेस को एक फुल लेंड जाकिट में बदल देती है जिसे देखकर मेकेंजी शौक हो जाती है और वो उसे अपने घर ले जाती है जिसकी बाद वो उसे अपने घर लाकर घर की बेस्मेन में चुपा देती है क्योंकि एलिनॉर लोगों के साथ रहना बिल्कुल भी नहीं जानती थी एलिनॉर उसके घर को देखती है और उसे ये बात पता चलती है कि मेकेंजी का घर एक क्यासल की तरह बिल्कुल भी नहीं है और वो कुछ बिल्कुल भी नहीं रहती चिसकी बाद मेकेंजी अपना सारा समान समेट ही रही होती है तब ही उसकी बड़ी बेटी जेन उसे बताती है कि स्कूल टीचर मिस्टर क्लेंजी चाहते हैं कि वो परेड में लीट सिंगिंग करे और जेन इस वज़ा से कंफ्यूज होती है कि ये उसे वहाँ पर जाना चाहिए या नहीं लेकिन मेकेंजी उसे मना कर देती है मेकेंजी की बहन पॉला उसे समझाने की कोशिश करती है कि वो बिल्कल भी सपोर्टिव नहीं है और बच्चों को एंकरेच नहीं करती तब ही मेकेंजी उसे मना करने का असली रीजन बताती है और सिक्स कांडेड में स्टेज पर जाने से पहले उसे हाई फीवर था और जब भी वो स्टेज पर जाने की कोशिश करती है हमेशे वो बुरी तरह बिमार पड़ जाती है वहीं दूशी तरफ एलिनॉर बेस्मेन में बैट कर मेकेंजी की वेरिंग फोटोस को देखती है लेकिन तब ही मेकेंजी वहाँ आकर उसे पकड़ लेती है और वो उसे बताती है कि लाइफ हमेशा एक फेरी टेल की तरह नहीं होती है लाइफ में बहुत अपसें डाउंस भी होते हैं एलिनॉर इस बात को नहीं समझ पाती तभी मदरलैंड में मुईरा को पता चल जाता है कि एलिनॉर मदरलैंड में नहीं है अगली सुबर जब मेकेंजी उठती है तो उसका घर पूरी तरह से बदल चुका होता है एलिनॉर ने अवे जादू की मदद से उसके पूरे घर को पुराने जमाने की तरह बना दिया था और उसके पेट डॉक को भी एक पिगलेट में बदल दिया था तभी मेकेंजी की बच्चे वहाँ पर आका ये सब चीज़े देख लेते हैं और उन्हें पता चल जाता है कि एलिनॉर मेकेंजी की गौड मदर है मेकेंजी अपनी बेटियों को बताती है कि एलिनॉर अब यहाँ जादा दिन नहीं रह सकती लेकिन उसकी बेटियों की जिद करने पर एलिनॉर वहाँ कुछ दिनों के लिए और रुक जाती है अब क्यूंकि एलिनॉर घर पर पूरे दिन अकेली रहती थी इसलिए मेकेंजी उसे अपने साथ अपने आफिस ले जाती है जहां वो हूग से मिलती है हीूग मेकेंजी का कलीग होता है एलिनॉर वहाँ सैट की चीज़ों को इधर उधर करने लगती है इसलिए मेकेंजी उसे दूर एक फूट स्टॉल पर भेश देती है एलिनॉर इतना सारा सी फूट खा जाती है कि उसके फेस पे रियाक्शन होने लगते है और उसे सांस लेने में तकलीफ होने लगती है एलिनॉर की जान बचाने के लिए मेकेंजी जल्दी से रियाक्शन को कम करने के लिए एक इंजेक्शन ढूनती है लेकिन क्योंकि एलिनॉर इंजेक्शन से डरती थी तो injection लगवाते समय वो कुछ ऐसे spell बोल देती है जो कि आस्मान में बहुत बड़े धमाके करने लगते हैं और ये आस्मान में हुए धमाके national headlines बन जाते हैं जिसके बाद वो दोनों वापस घर आ जाते हैं एलिनॉर शांती से बैठ कर अपने रूम में पढ़ रही होती है कि तब ही वहाँ पर अगनीज आकर उससे बात करने लगती हैं एलिनॉर एगनीज को बताती है कि ये ऐसा बिलकुल नहीं है जैसा उसने सोचा था मेकेंजी दस साल की बच्चे बिलकुल भी नहीं है बलकि वो तो दो बच्चों की मा है कि हुग मेकेंजी को चाहता है लेकिन मेकेंजी उससे अच्चे से बात तक नहीं करती वो खुश नहीं रह पाती और हर चीज से भागती है तब ही एगनीज उसे बताती है कि ऐसा लगता है कि मानों वो खुशी पर विश्वार सी नहीं रखती हो इस चीज़ को सुनते ही एलिनॉर को एक आइडिया आता है जिसके बाद वो मेकेंजी को पताती है कि उसे मेक ओवर की जरुवत है पहले तो मेकेंजी विल्कुल भी नहीं मानती लेकिन एलिनॉर उसे जबरदस्ती भेज देती है अब घर पर बच्चों के साथ मस्ती करते हुए एलिनॉर को पता चलता है कि जेन एक कमाल की सिंगर है लेकिन वो पब्लिकली परफॉर्म नहीं कर पाती है क्योंकि जब भी उसने परफॉर्म करने की कोशिश करी है वहीं दूसरी तरफ हम मेकेंजी को देखते हैं जो अपना मेक ओवर कराने की बाद बहुत ही खुश होती है वहीं दूसरी तरफ एलिनॉर कहती है कि जेन को एक पब्लिक कॉंसर्ट करना चाहिए और वो जेन को गिटार पकड़ाती है और खुद गंदी आवाज में गाना शुरू कर देती है वो जेन से कहती है कि हम ये परफॉर्म करेंगे कुछ लोग उनका मज़ा पड़ाने की कोशिश करते हैं और स्नोबहल भी मारते हैं लेकिन एलिनॉर के होते हुए जेन को इन बातों का फरक्त नहीं परता और वो एलिनॉर के साथ गाती जाती है लेकिन तब ही वहाँ पर मेकेंजी आ जाती है जेन उसे कहती है कि वो शायद अब ठीक हो चुकी है और वो परेड में गा सकती है तब ही मिया एक क्रिसमस ट्री खरीदने की जिद करती है और मेकेंजी मान जाती है जिसके बाद वो लोग घर को बहुत सुंदर तरीके से सजाते हैं और साथ में क्रिस्मस भी मनाते हैं और सबी लोगों को खुश देखकर एलिनॉर भी बहुत खुश हो जाती है अगले दिन मेकेंजी हुग और अपने फ्रेंड के साथ ऑफिस के एक असाइन्मेंट पर जा रही होती है जहां उन्हें स्नोस्टॉर्म को देखने का काम दिया गया था और एलिनॉर भी उसके साथ उस असाइन्मेंट पर गई होती है वहीं घर पर अगनी इस एलिनॉर के लिए एक मैसेज ड्रॉप करती है ये मौरा दो दिन में पोर्टल बंद करने वाली है हीूग और मेकेंजी वहां स्लाइड करते हुए बच्चों का लाइव रिकॉर्डिंग टेलिकास कर रहे होते है और बच्चों को देखकर एलिनॉर को भी वो चीज़ करने का मन करता है इसलिए वो उपर जाकर एक फ्लाइंग सॉसर ले लेती है लेकिन जब वो स्लाइड करते हुए आ रही होती है तो वो गलती से हूग पर जम कर देती है जो कि पूरा वाइव रिकॉर्ड हो रहा था और देखते ही देखते वो विडियो वायरल हो जाती है मेकेंजी और हुग बहुत डर जाते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि इसकी वज़े से उनके जॉब चली जाएगी लेकिन सप्राइजिंगली उनका बॉस उनके वाइरल होने से बहुत खुश हो जाता है और वो इस बात को सेलिब्रेट करने के लिए सबी बार में जाने का डिसाइड करते हैं जहां मेकेंजी एलिनॉर और हुग को अकेले में बात करते हुई देख लेती है जिससे उसे लगता है कि वो उन दोनों को एक हैपिली एवर आफ्टर दे सकती है वहाँ पर हुग मेकेंजी को बताता है कि वो भी एक सिंगल डैड है जिसके बाद मेकेंजी एलिनॉर को बताती है कि वो शायद हुग को पसंद करने लगी है लेकिन वो एलिनॉर से कोई भी माजिक करवाना नहीं चाहती और इस बात को किसी को भी बताना नहीं चाहती वहीं दूसरी तरफ जब अगनीज अखेले अपने कमरे में होती है तो मॉयरा वहाँ पर आ जाती है और उन्ने बताती है कि कुछ जनों में स्कूल बंध हो जाएगा और वह खुद नहीं चाहती कि एलिनॉर एक फेलियर बंके ही रह जाए क्योंकि अगर उसके वापस आने से पहले स्कूल बंध हो जाएगा तो वह ग्राजवेट नहीं हो पाएगी और मॉयरा का कोई भी स्रूडेंट आज तक फेल नहीं हुआ है तो अगर वो एक दिन के अंदर वापस नहीं आती तो वो उसकी पावर्स को छीन लेगी अब अगनीज जल्द से जल्द ये बात एलिनॉर को बताती है कि उसे जो भी कुछ करना होगा जल्दी करना होगा नहीं तो उसकी पावर्स उसे छीन ली जाएंगी जिसके बाद हम देखते हैं कि मेकेंजी अपनी आफिस की एक पार्टी में हीूग के साथ जाती है और वहाँ वो उसके साथ एक अच्छा टाइम स्पेंट करती है लेकिन एलिनॉर वहाँ पर आकर मेकेंजी की उपर जादू कर देती है जिससे वो हीूग के साथ डांस करनी लगती है और अचानक ही उसके अंदर रोमैंस जाग जाता है लेकिन जब उनका बॉस वापस से सौन को बदल देता है तब ही मेकेंजी को रेलाइस होता है कि ये उसने क्या कर दिया और वहाँ से भाग कर वाश्रूम में चली जाती है एलिनॉर वहाँ पर भी पहुँच जाती है और उसका कॉस्ट्यूम बदल देती है मेकेंजी एलिनॉर को बताने की कोशिश करती है कि उसके साथ अभी अभी कुछ बहुत ही अजीब और गरीब चीज़े हुई है लेकिन ये बताते हुए उसे रेलाइस हो जाता है कि ये सारी चीज़े एलिनॉर के अलावा और कोई नहीं कर सकता अब अपने कॉस्ट्यूम को चुपाते हुए मेकेंजी बाहर से चुप कर जा रही होती है और तब ही एलिनॉर की ड्रेस से आफिस का स्पीकर ओपन हो जाता है जिससे वो दोनों जो भी बाते करते हैं पूरा आफिस उनकी बाते सुन लेता है मेकेंजी और ऐलिनौर एक दूसरे से हीوग के बार मी बाते करने लगते हैं एलिनौर कहती है की वो क्यों उसके साथ बात करने की कोशिश नहीं करती वो एक बहुत ही अच्छा लड़का है जिसके बाद मेकेंजी की बॉस एलिनौर को पहचान लेते हैं कि ये वही फ्राइंग सौसर वाली लड़की है। एलिनॉर मेकेंजी की बॉस को पता देती है कि पहले ही उगर मेकेंजी डर रहे थे कि उन दोनों की जॉब चली जाएगी। लेकिन उनकी वीडियो हिट होने के बाद वो बहुत खुश हो गए। इस बात को सुनकर मेकेंजी की बॉस को लगता है कि उन्होंने ये पूरा वीडियो जान बुच कर प्लान किया था और इसलिए उन्हें अगली सुबा जॉब से निकालने के लिए बुलाया जाता है मेकेंजी इन सब बातों से बहुत नाराज हो जाती है और वो एलिनॉर से कहती है कि ये सब तुम्हारे कारण हुआ है इन सब बातों को सुनकर एलिनॉर बहुत उदास हो जाती है और वो वहां से चली जाती है कुछ देर बाद उनके घर में पॉला आती है और वो देखती है कि एलिनॉर वहां से जा चुकी है तो वो उसे ढूणने के लिए वहाँ से निकल जाती है अगली सुवह मेकेंजी और यूग आफिस में अपने बॉस से मिलने का वेट कर रहे होते हैं अब उनके बॉस उन्हें बुलाते हैं और उनसे पूछते हैं कि क्या वो वाइरल वीडियो जूट था या सच जिस पर मेकेंजी उन्हें बताती है कि उन्होंने उस स्टोरी को बिलकुल भी फेक नहीं किया था इस बात को सुनकर वो बहुत खुश हो जाते हैं क्योंकि उनके चानल के टी आरपी उस वीडियो के कारण बहुत बढ़ गई थी और वो चाहते थे कि मेकेंजी एलिनॉर पर और भी स्टोरी बनाए लेकिन मेकेंजी इस बात पर अग्रीड नहीं करती है क्योंकि वो किसी मासूम को इस टी आरपी के बिजनिस में इन्वर्व नहीं करना चाहती थी जिस पर मेकेंजी के बॉस उसे धंकी देते हैं कि अगर उन्होंने उसकी बात को नहीं माना तो वो उसे जॉब से निकाल देंगे और मेकेंजी खुद ही वो जॉब छोड़ देती है मेकेंजी जाते हुए हुग को कहती है कि तुम इस जगा से बहुत ज़्यादा चीज़ें डिजर्व करते हो तब ही हुग भी उस जॉब को छोड़ देता है क्योंकि उसे इससे बेटर शो मिल चुका था इसी तरह वो दोनों साथ में जॉब को छोड़ कर आगे बढ़ते हैं मेकेंजी जैसे ही घर आ रही होती है तो उसे जेन की टीचर का कॉल आता है और वो उसे बताते हैं कि जैन अब तक रिहरसल के लिए नहीं आई है और आज परफॉर्मेंस का दिन है इस बात को सुनकर मेकेंजी जल्दी से जल्दी जैन के पास जाती है मेकेंजी उसे बताती है कि तुम्हें अभी के लिए वहाँ जाना होगा लेकिन जैन एलिनॉर के बिना स्टेज पर जाने से मना कर देती है जिस पर मेकेंजी प्रामिस करती है कि वो एलिनॉर को ढून कर रहेगी लेकिन तब ही पॉला का मेसेज आता है कि उसने एलिनॉर को ढून लिया है लेकिन तब ही जेन, मिया और मेकेंजी वहाँ पर आ जाते हैं वो उसे बताते हैं कि एलिनॉर की बगएर जेन स्टेज पर नहीं जा पा रही है इसलिए एलिनॉर अपने जादू से जेन को एक फेरी ड्रेस पहनाती है और क्यूंकि वो एक पंकिन को एक कैरज में बदल नहीं पा रहे थे तो वो वाटरमेलन को एक कैरज में बदल देती है अब सभी एलिनॉर के इस कैरज में उढ़कर परेड ने जाते हैं जहाँ जेन का परफॉर्मेंस होता है जेन स्टेज पर जाने से बहुत डर रही होती है तब ही मैकेंजी उसके डाट का गिटार लाकर उसे दे देती है ताकि वो अपने डाट की प्रेजन्स उस वक्त अपने साथ पील कर सके क्योंकि वो बच्पन में हमेशा उनके साथ गाया करती थी जिसके बाद वो एलिनॉर को देखकर धीरे धीरे हम्मत करती है और उस गिटार की प्रेजन्स से अपना गाना गाती है जैसे ही गाना खतम होता है वहां हेड मिस्ट्रस मौयरा आ जाती है और एलिनॉर को अपने साथ ले जाने लगती है एलिनॉर सबी लोगों के सामने मिताती है कि वो फेरी गॉड मदर है और मेकेंजी उसका आखरी असाइन्मेंट थी और वो ये चाहती है कि वो अपना हैपिली एवर आफटर जी है मौईरा कहती है कि ये कोई हैपिली एवर आफटर नहीं हुआ और वो ऐसा कहे कर उसकी जादो की छड़ी छीनने लगती है तब ही मैकेंजी उसकी छड़ी उसको वापस कर देती है और उसका सपोर्ट करते हुए कहती है कि चार साल पहले उसने उमीद छोड़ दी थी कि अब उसकी कहानी आगे बढ़ेगी लेकिन एलिनॉर की मदद से वो खुश रहने लगी और अपने दोनों सच्चे प्यार को वापस पा लिया जो कि उसकी बेटिया है तो ये उसका हैपिली एवर आफ्टर नहीं है तो और क्या है एलिनॉर मॉयरा को बताती है कि हर बात प्रिंसिस का गाउन या एक प्रिंस की जरूरत नहीं होती उन्हें बस खुश रहना आना चाहिए जो कि सबसे जरूरी होता है इन्ही बातों को सुनकर मॉयरा समझ जाती है और खुश हो जाती है कि एलिनॉर ने अपनी दम पर ये सारी चीज़े की और इसी तरह दोनों खुशी-कुशी मदर लैंड वापस से ले जाते है वहाँ पर स्कूल बन नहीं होता और एलिनॉर वहाँ गौड मदर बन के पढ़ानी लगती है इसी के साथ ये मूवी यही पर खतम हो जाती है और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीज़े और चान को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर लीजेगा आपसे फिर मुलाकात होगी अगली वीडियो में तब तक के लिए गुडबाए